अस्वाहुलेकूम क्लास विटाव अपने आज नए टॉपिक पर आज हैं इससे पहले जितना भी काम आपने पढ़ लिया है वो सारा का सारा काम आपको याती होना चाहिए आज हम जो टॉपिक डिसकास करने जा रहे हैं वो हैं मिटालिक बॉंड इससे पहले आपने तीन बॉंड पढ़ लिये atom क्या है सबसे tiniest particle और बहुत सारे atoms मिलके आपको एक element बना के देते हैं अगर for example मैं कहूँ यह सारे elements है यह एक element है और उस element में यह सारे atoms है तो एक ही जैसे बहुत सारे atoms एक element बनाते हैं बहुत सारे आप elements carbon के ले लें तो एक carbon का element बन जाएगा बहुत सारे आप atoms ले लें sodium के तो एक sodium का element बन जाएगा कोई भी आप element उठाएं उसके अंदर atoms बहुत सारे होंगे और सारे के सारे atoms एक जैसे होंगे isotopes भी हो सकते हैं ऐसा बिल्कुल नहीं कि isotope नहीं होगा isotope भी हो सकता है लेकिन atoms उसी same substance के होंगे अब यहाँ पर metallic bond जो word यूज़ किया गया है metallic bond metallic bond अब यहाँ नाम से पहले समझते है metallic metal होगा metal के दर्मियान कोई bond बन रहा है तो उसको हो सकता है metallic bond कहते हो पक्रीबन ऐसी ही बात होती है अगर यह मेरे पास metal का element है कोई भी element है जो metal है उस element के अंदर atom भी जाहर है उसी metal के होंगे तो जितने भी जाहतर metals है transition metal पूरा group B metal से बराव है group 1 है और group 2 है जाहतर सारे के सारे metals है जितने भी metals है उनके अंदर एक ऐसी ability होती है जिसमें आप कहते हैं de-localized electron de-localized electron उन electrons को कहते है जो के आपके अच्छा पहले तो word clear होना चाहिए de-localized आपक का ये जो वर्ड है localize उसको कहते हैं कि कहीं पहर उसकी location है localized location से निगाल है de-localized यानि की उसके कुई location नहीं है de-localized electron को हम free electrons भी कहते है mobile electrons भी कहते है जो आपकी mobile है ये जो आप वास खिलोने हैं, इसको मुबाइल क्यों कहते हैं, क्योंकि ये कहीं पे भी आप लेके जा सकते हैं, लेकिन पुराने ज़़ाने में फून करने के लिए, ये जब इजाद नहीं हुआ था, तब उससे पहले बड़े बड़े फून होते थे, जो क्या आप एक जगा आप पर रखते थे, उसको महां से हिला नहीं सकते थे, PCO जो वर्ड आपने कभी बच्पन में सुना हो, या देखा हो, कुछ जगा ऐसी हैं, जहां पर आप काम नहीं करते हैं, लेकिन वो शोपीस के लिए, म्यूजियम के तौर पर वहां पर लगा दी हैं, जैसे म्यूजिय होई है, तब से आप इसको कहीं पर भी ले जा सकते हैं, यह आपके पास पहली कम्यूनिकेशन गैजट है, जिसको हमने इतना कॉमन कहती है, मुबाइल, मुबाइल का मतलब होता है, एक पॉजिशन से दूसरी पॉजिशन पर ट्रांसवर अराम से हो जाना, जो आपके पास गाड़िया हैं, तो आपको एक जगा से दूसरी जगा पहुचाते हैं, जो आपके पुलिस की गाड़ी होती है, उसको पुलिस मुबाइल कहते हैं, क्यों कहते हैं, वो जो वर्ड मुबाइल है, एक जगा से दूसरी जगा ट्रावल कर सकते हैं, तो उसी तरीके से मुबाइ electrons या free electrons या de-localized electrons वो ही होते हैं, अब अगर मेरे पास for example कोई भी metal आइन है बिटाई यहाँ पर आज़े हम आपस आप क्या यह पीछ में क्यों के लेक्सर रुख किया था शुरू से पढ़ा रहो metallic bond क्या है metallic bond आपके metal के अंदर कोई force of attraction को हम metallic bond कह रहे है bond जो word यूज़ किया था chemical bond में that is basically chemical forces या force of attraction अब chemical bond जो आपने पढ़े हैं जितने भी types के उसके बाद अब आप यहाँ पर metallic bond पढ़े है metallic bond क्या है यह force of attraction है between metal ion and de-localized या mobile या free electron free electron बोले de-localized कह हैं या आप इसको दूसर नाम दे दे तो वरहाल आपके पास यह पूरा आपका element है उस element के अंदर अगर मेरे पास यह atoms है तो जितने भी ions हैं उनके पास जाहरे एक electron की कमी है यह क्या करता है यह atom है यह अपना electron जो free electron है जिसको आप de-localized कह रहे हैं जिसकी कोई location fix नहीं है वो अपनी मर्जी से इदर उदर घूम रहा है छोटे बच्चे होते हैं आप उन्हें एक जगा बिठा के रखनी सकते हैं उन्हें आपने इजगा जबरदस्ती बिठा दिये तो उनके अंदर चल मच जाती है कहीं भी भागने की वो इदर उदर भागते रहते हैं तो ये भी electron उसी तरीके से ये electron सब के पास इदर उदर घूम का रहेगा जिसके पास भी आइन का मतलब क्या है खाली जगा है अगर ये metal आइन है तो इसके पास खाली जगा होगी उस जगा पे वो electron चले जाएगा तो वो force of attraction जो metal आइन और de-localized electron के दर्मियान है उसे आप कहते हैं metallic bond तो metals जितने भी हैं वो सारे के सारे positive आइन होते हैं अपने अंदर से electron निकाल देते हैं और metal के जो आपने पढ़ा है सब shells होते हैं d orbit या f orbital उनके अंदर ये electrons useless पढ़े होते हैं जादर वो electrons आपके de-localized electrons कहते हैं उनको और ये वाले electrons जब इदर उदर freely move करते हैं तो जाहरे अगर ये electron इस आइन के पास है तो ये इसके साथ attracted है ये इसके साथ bound हुआ है तो इस force of attraction को आप कहते हैं metallic bond ये simple concept था अब अपनी किताब पर ये notes पर आज आज है तो ऐसे bond जिसको आप जो बनते हैं metal line and de-localized electron इनके दरमियान की जो force of attraction है उसको आप कहते हैं metallic bond definition आपको मैंने लिखवा भी दी और ये आपका clear भी हो गया explanation क्या है ये सारी explanation है metal अपने outer motion में से electron lose करेगा खाली जगा बन जाएगी वो खाली जगा अब आपके पास क्योंके अब आइन बन गया है खाली जगा का मतलब क्या है अब वो positive आइन बन गया कोई भी atom अपने अंदर से electron किसी को देगा तो वो positive आइन बन जाएगा तो ये metal आइन बन गया positive आइन बन गया इसके बाद जो यहाँ पर जितने भी atoms हैं उनके electron जो free होंगे वो इदर आना शुरू हो जाएंगे इस वाली जाया वो फिल करना शुरू कर देगे ये विचारा इसका electron किसी को इसको देना पड़ गया तो जो बराबर वाले atoms हैं वो अपने electron जो उनके बाद free पड़ा होगा जिसकी location प्रॉपर नहीं होगी de-localize होगा वो इदर आ जाएगा तो जितने भी outermost shell में इनके electron किसी को देने पड़ते हैं और ये खुद metal आइन बना लेते हैं प्रॉपर आजाइन नहीं हुआगा सब तक आपकी जगा fix नहीं है तो उसी तरीक ऐसे जब इनका electron किसी को ये दे देते हैं तो अपने structure में जिसको आप lattice structure भी कहते हैं lattice के अंदर ये अपनी जगा fix कर लेते हैं और उस fix structure के अंदर जब वहाँ पर मौझूद होते हैं तो इदर उदर जो इनके साथ atoms bonded है उनके electron अराम से travel इनके पास कर लेते है तो वरहाल यही सारी explanation आपको लिखी वे delocalized मैंने आपको बता दिया यह freely move कर सकते हैं electrons जो आपकी explanation है वही किताब की में बता रहा हूँ तो metal lattice structure का मतलब कि आपके पास structure कैसा है आपके पास जो metal के atoms है वो prismatic shape के हैं prismatic का मतलब prism जैसे आपने देखा है उस shape के हैं prism आपके उस कुछ इस तरीके से अजीब हो गरी होता है prismatic shape यह होती है कुछ या octahedral है या कुछ भी है वो shapes अभी आपने नहीं पढ़ी है, shapes होती है, crystal की कोई न कोई shape होती है, उसी तरीके से metals जब अपने आपको आपस में element form बनाते हैं, atoms जब combine होते हैं, उनका एक structure होता है, वो structure उसको हम latex structure कहते हैं, जिस तरह अगर आपको मैं कहूं कि एक चीनी है, चीनी का दाना है, वो बड़ा आप दाना उठ आपको नजर आ रहे हैं, आपको नजर आ रहे हैं कि metal iron के पास सब के पास almost अपने-पने electrons हैं यह electrons कहांचा है यह electrons इदर उदर दूसर आइटम के delocalize जिनकी कोई fix position नहीं थी, free थे movement इनकी free थी, कहीं पे भी move हो सकते यह वो electrons से और इस तरीके से यह जो electrons और metal iron के दर्मयान force of attraction है, इस force of attraction को आप कहते हैं metallic bond metallic bond sum up किया जाए तो simple सा है, metal line और free electron के दर्मयान जो खिचाओ है, जो force है उस force of attraction को आप कहते हैं metal bond clear रही है